दोस्तों, M Square tutorial में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, वो है डिवीजन्स। डिवीजन मतलब एक यही डिवीजन्स को हम यूज़ करके वेब पेजेस को, वेबसाइट्स को डिज़ाइन करते हैं। मतलब एक बड़ा पेज होता है, उसे अलग अलग डिवीजन्स में डिवाइड करना, कैसे डिवाइड करते हैं उसके बारे में हम आज जानेंगे। इससे पहले जो लोग HTML का पूरा ट्यूटोरियल शुरू से देखना चाहते हैं वो ट्यूटोरियल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाकर आप HTML के ट्यूटोरियल भी देख सकते हैं, CSS भी बिगिनिंग से आप देख सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं डिविजन्स के बारे में। डिवीजन मतलब डिवाइड, एक डिवीजन बनाना, एक अलग सेक्शन बनाना। इसे हम बनाते हैं div tag use करके। div tag ये यूज करते हैं, इससे हम क्या करते हैं, डिविजन्स बनाते हैं। ये एक HTML पूरा पेज होता है, वो पेज को अलग अलग डिविजन्स में या अलग अलग सेक्शन में बनाने के लिए div tag use करते हैं। मतलब ये कंटेनर के तरह काम करता है। कंटेनर रिलेटेड हम अलग अलग कंटेनर्स बना सकते हैं, एक कंटेनर में अलग अलग सब कंटेनर्स बना सकते हैं। इस तरह से जितने भी वेब पेजेस हैं, वेबसाइट्स हैं, वेब एप्लीकेशंस हैं, ये डिज़ाइन करते हैं डिवीजन यूज़ करके। हमेशा ब्राउज़र के अंदर जब हम div tag use करते हैं तो ये जब और एक डिवीजन यूज़ करते हैं, डिवीजन से पहले एक लाइन ब्रेक आ जाता है, नए लाइन में ही हमेशा डिवीजन स्टार्ट होता है। चलिए हम इसके प्रैक्टिकली देखते हैं किस तरह से ये डिवीजन यूज़ करते हैं। हमने एक यहाँ पे डॉक्यूमेंट बनाया है HTML, सिर्फ इसके अंदर हम नॉर्मल टैग्स यूज़ किए हैं। इसका आउटपुट आप देख सकते हैं किस तरह से ये इसका आउटपुट है। अब चलिए अब डिवीजन करना है। अब हम चाहते हैं ये welcome to M square tutorial इसे एक डिवीजन में रखे। पैराग्राफ 1 ये कंप्लीट, पैराग्राफ 1 से यहाँ तक ये एक डिवीजन बने, पैराग्राफ 2 यहाँ से यहाँ तक ये एक अलग सेक्शन में रखें हम। तो उसके लिए हम div tag use करेंगे। ये एक div tag pair tag है, हमेशा पेयर्स में आता है। इसे देखिए आप किस तरह यूज करते हैं। div tag starting है, इसके बीच के अंदर हम जो भी रखेंगे वो इस सेक्शन के अंदर आ जाएगा div tag के अंदर। यहाँ पे div start होके यहाँ पे क्लोज हुआ है। देखिए अब ये एक सेक्शन है, ये एक डिवीजन है यहाँ से यहाँ तक। आप अगर इसका आउटपुट अगर आप देखेंगे यहाँ पे कुछ भी चेंजेस नहीं होगा, कुछ भी चेंजेस नहीं है। इसे हम CSS जो देते हैं इसके प्रॉपर्टीज, उसे CSS use करके ही हम इसके प्रॉपर्टीज को चेंज कर सकते हैं। एग्जाम्पल, अब इस डिवीजन को हम बैकग्राउंड कलर देना चाहते हैं, तो इसके लिए हम यूज करेंगे style is equal to inline भी दे सकते हैं। हम चलते हैं इंटरनल यूज करते हैं, क्लास यूज करके। अगर क्लास के बारे में अगर आप नहीं जानते तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है सेलेक्टर्स के बारे में, सेलेक्टर्स इन CSS नाम से एक वीडियो बनाया है। आप उस वीडियो में जाकर ये क्लास क्या होता है, ID क्या है, एलिमेंट क्या है, आप वो दे सकते हैं। देखिए मैं इसे एक नाम दे रहा हूँ, for example class is equal to एक देंगे हम, फॉर एग्जांपल डेमो, डेमो नाम दे रहा हूँ, जो भी नाम दे सकते हैं। अब इसे हम यहाँ पे ऐड करेंगे इसका CSS demo dot demo, मतलब क्लास को डिफाइन करेंगे डॉट के साथ, डॉट और उसका नाम दे रहे हैं हम लोग नाम। अब चलिए अब देखते हैं इसके properties ऐड करेंगे। फॉर एग्जांपल हमें इस Division को एक बॉर्डर देना चाहते हैं, ये पूरा एक बॉर्डर, इसे एक बॉर्डर आए तो इसके लिए हम यूज करेंगे बॉर्डर, बॉर्डर प्रॉपर्टी यूज करेंगे। इसमें तीन वैल्यूज आते हैं, एक उसका साइज कितना हो, दूसरा वो बॉर्डर किस तरह का हो, उसका कलर क्या हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ये 1px, इस बॉर्डर का साइज 1px दे रहा हूँ। ये दूसरा सॉलिड, मतलब लाइन किस तरह से हो, कंटिन्यू लाइन हो या डॉटेड लाइन हो, वो यहाँ पे देंगे। उसके बाद ये तीसरा वैल्यू है कलर। देखिए अब इसे इसका आउटपुट चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा ये किस तरह से काम कर रहा है। जी देखिए इसे एक बॉर्डर आ गया। अगर ये बॉर्डर कुछ अलग तरीके से आना चाहिए तो सॉलिड नहीं, हमें डॉटेड चाहिए। डॉटेड, डॉटेड यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ। अब देखिए इसका बॉर्डर किस तरह से आ रहा है, डॉटेड बॉर्डर आ रहा है। इस तरह से हमें जिस तरह का बॉर्डर चाहिए उस तरह का बॉर्डर यूज कर सकते हैं। मैं सॉलिड यूज कर रहा हूँ। अगर आप इस बॉर्डर का साइज बढ़ाना चाह रहे हैं, ये 1px 1 pixel दिया हूँ, अगर आप और ज़्यादा देना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं 2px दे रहा हूँ। पिक्सेल्स में हम बॉर्डर का साइज पिक्सेल्स में दे रहे हैं जी, तो और थोड़ा मोटा आ गया, मतलब ये एक पूरे Division को एक बॉर्डर आ गया है। इसी तरह से इस Division को भी हम बॉर्डर दे सकते हैं, इस Division को भी बॉर्डर दे सकते हैं। जो भी हम प्रॉपर्टी इससे ऐड करेंगे वो पूरे Division को अप्लाई होगा। अब देखिए फंट कलर, बैकग्राउंड कलर देना चाह रहे हैं, मैं दे रहा हूँ बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर होगा for example grey, black colour देंगे, बैकग्राउंड ब्लैक नहीं येलो देंगे हम लोग, येलो कलर दे रहा हूँ। तो अब देखिए पूरा Division को बैकग्राउंड कलर अप्लाई होगा। ये मतलब पैराग्राफ 1, इसके लिए हम H3 heading use किए थे, इसके लिए P tag use किए थे। पूरे सब के लिए Division के अंदर जो जो एलिमेंट्स हैं, जो जो कंटेंट है, उन सब के लिए ये अप्लाई हो जाएगा। Division को आप दे रहे हैं, ये एक Division बन गया इस तरह से। इसी तरह से इसे एक Division बनाना चाह रहे हैं तो और एक Division हम यहाँ पे ऐड करेंगे। इसके लिए भी सेम और div tag use कर रहे हैं।
इसे एक Division टैग के अंदर हम रख रहे हैं तो एक Division बन जाएगा /div। अगर चाहे तो हमें सेम बॉर्डर वगैरह दे रहे हैं तो सेम क्लास यूज़ कर सकते हैं, अगर डिफरेंट दे रहे हैं तो डिफरेंट यूज़ कर सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल सेम यूज़ कर रहा हूँ, सेम बॉर्डर हो, सेम बॉर्डर का कलर हो और फंड का कलर भी सेम हो, इसके लिए हम सेम नेम ही यूज़ कर रहे हैं। अगर डिफरेंट चाहिए तो डिफरेंट यूज़ करना होगा। देखिए सेम यहाँ पे सेम यूज़ हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक Division, ये एक Division, ये Division और दूसरे Division, ये दूसरा Division नए लाइन में स्टार्ट हुआ है, इस यहाँ से कंटिन्यू नहीं हुआ। इसके लिए ये दोनों एक के एग्जैक्ट इसके नीचे ही है, इसके लिए दोनों बॉर्डर यहाँ पे ज्वाइन हो गए हैं। ये अगर हम गैप देना चाहते हैं उसके लिए एक दूसरा प्रॉपर्टी है मार्जिन, उसे हम दूसरे वीडियो में देखेंगे उसके बारे में। सिर्फ इसके अंदर हम देख रहे हैं Division टैग। अब हम इस Division को हाइट और विड्थ भी हम सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसका हाइट बढ़ाना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे हम हाइट दे सकते हैं। हाइट कितना देना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल 300 px, 300 pixels देना चाह रहे हैं, तो आप देखिए इसका हाइट बढ़ जाएगा 300, दोनों का भी हाइट बढ़ गया। विड्थ बढ़ाना कम करना, बाय डिफॉल्ट उसका विड्थ लिया, अगर हम डिफॉल्ट विड्थ हमने ऐड नहीं किए तो वो Division किस में होगा, उसका कंप्लीट विड्थ ले लेगा वो, इस तरह से। अब Division के अंदर हम Division भी ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं ये पूरा वेब पेज एक Division में रखना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए आप देखिए मैं एक Division यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। Division यहाँ पे स्टार्ट हुआ है, Division यहाँ पे ऐड हो रहा है कंप्लीट। इसे एक Division बनाए हैं हम लोग, ये पूरे पेज के अंदर एक Division आ रहा है, देखिए एक Division है। अब इसे हम कुछ properties ऐड करने के लिए मैं एक नाम दे रहा हूँ, क्लास is equal to, कुछ भी नाम दे सकते हैं, कंटेनर, कंटेनर नाम दे रहा हूँ इसका। ये कंटेनर है, उसके अंदर और अलग अलग डिविजन्स भी हम दे सकते हैं इस तरह से कंटेनर। अब चलिए इस कंटेनर Division को हम properties ऐड करेंगे, CSS values dot container dot container. For example अब इसका हम एक बॉर्डर देना चाह रहे हैं, same border 1 px solid ब्लैक, ब्लैक के अलावा रेड देंगे हम लोग, रेड। तो आप देख सकते हैं इसका ये पूरा, देखिए ये एक पूरा डिवीजन बन गया। डिवीजन का हमने बॉर्डर भी दिए हैं, इसके अंदर ये अलग डिवीजन है, अलग डिवीजन, डिवीजन के अंदर डिवीजन दिए हैं हम लोग। ये बॉर्डर, अगर बॉर्डर का साइज बढ़ाना चाह रहे हैं तो हम बढ़ा सकते हैं। मैं 3 पिक्सेल्स दे रहा हूँ। ये देखिए बॉर्डर, इसका बॉर्डर चेंज हुआ। ये पूरा एक डिवीजन यहाँ से लेके पूरा वेब पेज हम एक डिवीजन के अंदर ऐड किए हैं, उसके अंदर सब डिवीजन ऐड हुए हैं इस तरह से। अगर इसका भी हम बैकग्राउंड कलर देना चाह रहे हैं तो हम इसे दे सकते हैं। बैकग्राउंड कलर फॉर एग्जांपल हम देंगे ग्रे कलर दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कलर हम दे सकते हैं। देखिए ग्रे कलर, ये पूरे बॉर्डर को अप्लाई हो रहा है कलर यहाँ पे, पूरा बॉर्डर। इसके लिए अलग दे रहे हैं हम लोग, इसलिए यही अलग यूज हो रहा है। ये अलग अलग अब हम इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस डिवीजन के अंदर एक इमेज ऐड कर रहा हूँ मैं, इसी डिवीजन के अंदर एक इमेज ऐड करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं image tag source is equal to images का पाथ देंगे bg.jpeg, यहाँ पे डबल कोटेशन जी। आप देखिए एक इमेज ऐड हुआ है यहाँ पे, देखिए एक इमेज ऐड हो गया। ये इमेज हमने ऐड किए हैं इस डिवीजन के अंदर, इस डिवीजन के अंदर ऐड किए हैं, इसका हाइट भी दिए हैं। तो ये अब ये ऑटोमेटिक ये डिवीजन इसके अंदर है इमेज, इसके लिए भी हम हाइट विड्थ ऐड कर सकते हैं। हाइट विड्थ यहाँ पे भी दे सकते हैं, या जिस तरह से हम क्लास सेलेक्टर्स यूज करके, फॉर एग्जांपल देखिए ये डिवीजन का नाम है डेमो, इसके अंदर के एलिमेंट्स को हम कुछ अलग प्रॉपर्टी देना चाह रहे हैं CSS की, तो इसे किस तरह देंगे, डॉट डेमो डॉट डेमो डॉट, ये डिवीजन का नेम डेमो है, इसके अंदर मैं इमेज को हाइट विड्थ सेट करना चाह रहा हूँ तो उसका नाम देंगे इमेज। या तो हम इसे क्लास का नेम भी दे सकते हैं या डायरेक्ट एलिमेंट भी यूज कर सकते हैं, एलिमेंट सेलेक्टर यूज करके भी हम दे सकते हैं। मैं अब एलिमेंट सेलेक्टर यूज करके इसके लिए प्रॉपर्टीज ऐड कर रहे हैं। अब देखिए इसका हाइट हम देंगे GIGT height for example 200 px, 200 pixel दे रहा हूँ। देखिए इसका इमेज किस तरह से ऐड हो रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसका हाइट थोड़ा हम बढ़ा देंगे, 400, तो आपको थोड़ा समझने में इजी होगी। देखिए ये हाइट, या हाइट और थोड़ा भी बढ़ा दे 250 px जी इमेज। देखिए, और विड्थ भी देना चाह रहे हैं तो हम विड्थ भी दे सकते हैं। इसका विड्थ एग्जांपल 300 पिक्सल दे रहा हूँ, 300 पिक्सल्स। तो आप देखिए यहाँ पे इसका विड्थ 300 पिक्सल्स। इसे बॉर्डर देना चाह रहे हैं, जो भी हम प्रॉपर्टी इसी के अंदर दे सकते हैं। समझ में आ रहा है? ये डेमो, ये क्लास का नाम डेमो है, ये डेमो नाम के क्लास के अंदर जितने एलिमेंट हैं उस एलिमेंट को अगर हम अलग से डिफरेंटली कुछ हम देना ऐड करना चाह रहे हैं उसके लिए हम इस तरह से ऐड करें। फॉर एग्जांपल ये H3 tag paragraph है, इसका कंटेंट चेंज करना चाह रहे हैं, कंटेंट का कलर, इसका कलर चेंज करना चाह रहे हैं, ये भी हम कर सकते हैं सेम इसी तरह से। डॉट डेमो, इसका नाम H3 दे रहा हूँ, H3 है, या इसे भी दे सकते हैं या इसे एक अलग क्लास समझिए क्लास नाम दे देंगे इसे। मैं इसका नाम दे रहा हूँ class is equal to head 1 नाम दे रहा हूँ, हेड 1 नाम दे रहे हैं। तो सेम यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं डॉट हेड 1। अगर क्लास का नाम ले रहे हैं तो डॉट के साथ देना होगा, अगर डायरेक्ट एलिमेंट दे रहे हैं तो कुछ ज़रूरत नहीं है, वो एलिमेंट टैग का नाम दे सकते हैं हेड 1। इसे अब हम प्रॉपर्टीज ऐड करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं इसका कलर चेंज करना चाह रहा हूँ, कलर हम देंगे इसका कलर ब्लू कलर दे रहे हैं। तो अब चलिए इसका आउटपुट देखते हैं। देखिए ये नॉर्मली पैराग्राफ, इसका कलर ब्लैक है, अब हम रिफ्रेश करेंगे ये ब्लू हो जाएगा। देखिए सिर्फ इसे अप्लाई हुआ है, इस पैराग्राफ को अप्लाई नहीं हुआ। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों division का नाम, इसका नाम भी यहाँ पे मैंने डेमो दिया है, इसका नाम भी यहाँ पे डेमो दिया है, लेकिन ये डेमो के अंदर हेड 1 सिर्फ मैंने H3 को दिया है, यहाँ पे H3 को, इसके अंदर इस H3 को मैंने कुछ भी नहीं दिया, तो सिर्फ हम कौन सा क्लास दे रहे हैं उसी क्लास को अप्लाई होगा। फॉर एग्जाम्पल यही कलर, सेम कलर मैं हेडिंग के अलावा इसके पैराग्राफ के अंदर के कंटेंट को देना चाह रहा हूँ। क्लास हेड 1 वो नाम मैंने यहाँ पे ऐड किया, पैराग्राफ H3 को नहीं P में ऐड किया। तो आप देखिए इसका आउटपुट किस तरह से आएगा। इसका आउटपुट इस पे जिसे हम वो क्लास नेम दिए हैं उसे अप्लाई होगा, इसका कलर चेंज होगा, आप देख सकते हैं।
देखिए इसका कलर ब्लू हो गया। ये है division tag. Division के टैग को किस तरह ऐड करते हैं और उसके properties किस तरह देते हैं। बॉर्डर देना चाहते हैं, जो भी प्रॉपर्टी हम देना चाहते हैं, Division को अल्टर करने के लिए CSS से ही हम उसे हैंडल कर सकते हैं, किसी और तरीके से हम Division को हैंडल नहीं कर सकते। ये था Division के बारे में। इसके अंदर अगर आपको किसी भी तरह का डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, और हम अगले टॉपिक वीडियो में इस Division के अलग अलग, इस Division को किस तरह से अलग अलग properties use कर सकते हैं उसके बारे में देखेंगे। अगर आप अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए।